नमस्कार, व्याख्यानत से असमिन भागे, अहम भवताम समेशाम भवताम असमिन भागे, वयम तर्क संग्रहस्य गुणानाम विवेचिनम पठिश्याम अहाँ एतत पूर्वम वयम केके विशया पठित वन्तह इत्यपी विचारनियम एतत पूर्वम वयम भारतिय दर्शनस्य परिचाय तस्य आचारिय श्रंखला च द्रव्यस्य निरूपणं पठित वन्तह अथ गुणानाम विवेचिनम असमाकं अध्य पाठनिया विशयाह चतुर्दश गुणाह प्रमाणानी एतत अंतरगतं प्रत्यक्ष प्रमाणम अनुमान प्रमाणम शब्द प्रमाणम तद नंतरं उप्सण्हारह अथ गुणानाम विवेचनम यह द्रव्यात कर्मनष्च भिन्नह भवती तथा यस्मिन सत्ता अर्थात सामान्यम सम्वाय संबंधेन विद्यमानम भवती स गुणा उच्यते गुणाह चतुर विन्षती संती रूपम रसह गंधह स्पर्शह शबदह संख्या परिनामं प्रतकत्वं परत्वं अपरत्वं संयोगह विभागह गुरुत्वं द्रव्यत्वं स्नेह सुक्खं दुखं बुद्धी इच्छा देशा प्रयतनाह धर्माह अधर्माह संस्कारह च अत सर्वप्रथमं रूपं रूपं किम चक्षुर मात्र ग्राहियो गुणो रूपं तच्च सप्तविधं श्वेतं रक्तं हरितं पीतं कृष्णं कपिशं चित्रं इदम रूपं प्रुथ्वी जल तेजसु वर्तमानमस्ति तत्र प्रुथिव्याम सप्तविधं रूपं जले केवलं अभास्वर शुकलं तेजसी च भास्वर शुकलं रूपं भवति अस्य स्थानम चक्षुर्सी वर्तति अथ रसाहा रसना ग्राहिय गुणो रसाहा सच शडविधाह मधुरहा अमलह कटुहु काशायह लवणह तिक्तहा अयम रसाह प्रुथ्वी जलयोह वर्ततेज प्रुथ्व्याम शडविधाह रसाह भवति जलेतु मधुरहिव शरीरे अस्य स्थानम जिवहा अग्रे भवति ग्राणेंद्रिय ग्राहियो गुणो गंधाह अत गंधस्य निरूपणम सच द्विविधा सुगंधा दुरगंधाह च अयम केवलं प्रुथिव्याम एव वर्तते अस्य स्थानम नासा ग्रवर्ति भागे भवति स्पर्शह अयम गुणाह त्वचा ग्राहियते सच स्पर्श त्रिविधा उष्णह शीताह अनुष्णशीताह तत्र तेजसी गुणाह उष्णह स्पर्शह जले शीताह स्पर्शह प्रुथिव्याम वायोच अनुष्णशीताह स्पर्शह संख्या अयम एकह इमव द्वाव इमेत्रय इत्यादी व्यवहारे यो हेतु सा संख्या इति कत्यते सा संख्या नवसु द्रव्येशु भवती तत्र एकत्व संख्या नित्या अन्याह सरवाह अनित्याह एकत्व संख्या अनित्यापी भवती इयम अनित्या एकत्व संख्या अनित्येशु द्रवेशु भवति, नित्य द्रवेशु अर्थात पर्मानुशु नित्या भवति इयम संख्या एकत्वा रभ्य परार्ध परयंतम भवति अत परिमानम, का परिमानम? मानम व्यवहारस्य असाधारणं कारणं परिमानं कत्य दे तच्च नवद्रवेशु वर्तते एतत परिमानं चतुर्विधं भवति ह्रिस्वं अनंतरं दीर्गं अन्महत एवंच प्रतकत्वं अयम अस्मात प्रतक इति यो व्यवहारह तस्य असाधारणं कारणं प्रतक नाम कह गुणो भवति एतत परिमानं सर्व द्रव्य व्रत्ति ही भवति संयोगह इदम अनेल संयुक्तम इति व्यवहारह तस्य असाधारणं कारणं संयोग नाम कह गुणो भवति अयमपी गुणह सर्व द्रवेशु वर्तते अथो विभागह संयोग नाशको गुणह विभागह भवती अयमपी सर्वेशु द्रवेशु वर्तमानह आस्ते एतद नंतरं परत्वं अपरत्वं अयम अस्मात परह अयम अस्मात अपरह वा इती व्यवहारस्य असाधारणं कारणं परत्वं अपरत्वं च भवती इदं गुणद्वयं पृत्वी जल तेज वायुशु वर्तते परत्वस्य अपरत्वस्य च निर्धारणं दिशा विधीयते काले नवा यद्रव्यं दूरं भवती तद दिक्रतं परं यच्य निक्रतं भवती तद दिक्रतं अपरं भवती इवमेव कालकृतं परत्वं चेश्ठे भवती कनिश्ठे चा कालकृतं अपरत्वं जायते अत गुरुत्वम आध्य पतनस्य असम्वाईकारणं गुरुत्वम भवती द्वितियाधी पतनेशु वेगस्य असम्वाईकारणत्वम भवती गुरुत्वस्य सम्वाईकारणं द्रव्यं भवती द्रवत्वम आध्यस्य स्यंदनस्य असम्वाईकारणं द्रवत्वम कथ्यति द्विति आदेहे स्यंदनस्य वेगह असम्वाईकारणं भवति द्रव्यत्वस्य असम्वाईकारणं द्रव्यम भवति इती इदम द्रव्यत्वम विविधम भवति सांसिधिकं नैमितिकं सांसिधिकं द्रवत्वं जले भवती नैमितिकं च प्रतवीते जसव एतदनंतरं स्नेह येन गुणेन चुर्णादी नाम पिंडं विधियते सगुणाह स्नेह इती कथ्यते अयम गुणाह केवलं जले एव विध्यमानं आस्ते शब्दाह शोत्रे ग्राहियो गुणो शब्दाह आकाश मात्र वृत्ति ही सच द्विविध ध्वन्यात्मको वरनात्मको तत्र ध्वन्यात्मको भेर्यादो वरनात्मकह संस्कृत भाषादी रूपह अथ बुद्धी ही सर्व व्यावहार हेतो गुणाह बुद्धिर ज्ञानम साच द्विविधा स्मृति अनुभवस्च तत्र संस्कार मात्र जन्यम ज्ञानम ज्यात विशयकं ज्ञानम वा स्मृति इती कथ्यदे स्मृति भिन्नम ज्ञानम अनुभवा अत यथार्धानु भवह स्य चत्वारह प्रकारह भवंति प्रत्यक्षम अनुमिति ही उपमिति ही शाब्दाह एतेशाम करणानी अपी चतुर्विधानी भवंति तत्र प्रत्यक्ष प्रमायाह करणं प्रत्यक्ष प्रमाणं अनुमिति प्रमायाह करणं अनुमान प्रमाणं उपमिति प्रमायाह करणं उपमान प्रमाणं शाब्दी प्रमायाह करणं शाब्द प्रमाणं अत्वा शब्द प्रमाणं इदानिम कारणस्यव्याक्या क्रिय यत पूर्वम इदम ज्ञानम परिहार्यम अत्र यत अनुभवाः द्वी प्रकारेण भवती यथार्थ अयथार्थ अनुभवाः कहा यद वस्तु याद्रशम अस्ती तस्य विशये ताद्रशम ज्ञानम यथार्थानुभवाः यत यथा घट विशये अयम घट अह यत ज अय थार्थ अनुभव अवम एव यद वस्तो याद्रशं भवती तस्य विशये तद भिन्नम ज्यानम अय थार्थ अनुभव इती कत्य दे यथा रज्जो सर्प इती ज्ञानम, शुक्तो रजितम इती ज्ञानम, स्थानो पुरुशह इती ज्ञानम कारणम कारणस्य का परिभाषा, कारणस्य परिभाषा इत्थम भवती यथ कार्यस्य नियत पुर्ववर्ती भवती तत कारणम यत कार्यस्य पश्चात भवती, नित्ययव भवती, नियमेन भवती, निश्चयेन भवती तत कार्यम इत्युक्चते न्याय मते कारणम त्रिविधं भवती, सम्वाई कारणम असम्वाई कारणम निमित्त कारणम च अथ कारणम, सर्वप्रतमं, सम्वाई कारणम, यस्मिन वस्तूनी यत कारियं सम्वाय सम्बंधेन उत्पद्यते, तत वस्तू तस्य कार्यस्य सम्वाई कारणम भवती यथा मृत्पिंडाह घटस्य सम्वाई कारणं तंतवाह पटस्य सम्वाई कारणं यद सम्वेतं कार्यम उत्पध्यते वस्तुत सैव सम्वाई कारणं उच्यते अनंतरम असम्वाई कारणं कारियन सह कारणेन वा सह एकस्मिन वस्तुनी सम्वाई सम्बंधेन वर्तमानं सत यत कारणं भवती तत असम्वाई कारणं कत्यते यथा द्वयो कपालयो सैयोगह घटस्य सम्वाई कारणं एवं तंतुनाह सैयोगह पटस्य सम्वाई कारणं अयम सैयोगा कारियन घटेन पटेन वा सह एकस्मिन कपालत द्वये तंतुशुवा सम्वाई सम्वाई सम्वंधेन वर्तमानह घटह पटह वा उत्पादयती द्वी प्रकारकं सम्वाई कारणं तु इत्थम ज्यातव्यं कार्यस्य सम्वाई कारणं सम्वाई कारणे कार्येण सह वर्तमानं कारणं असम्वाई कारणं भवती यथा पट रूप कार्यस्य असम्वाई कारणं तंतु रूपम, घटस्य असम्वाई कारणं कापाल रूपम अथ तृतिय कारणं निमित कारणं यथ पूर्वक्ताभ्याम द्वाभ्याम भिन्नम सत कारणं भवती तत निमित कारणं यज न सम्वाई कारणं भवती न ज सम्वाई कारणं भवती तद निमित्त कारणं भवती यथा पटस्य निमित्त कारणं दंडः चक्रं कुलाल आदी पटस्य च तुरी वेम तंतु आदय निमित्त कारणं भवती इती प्रत्यक्ष प्रमायाहा कारणं प्रत्यक्ष प्रमाणं निरुप्यते तत्र प्रत्यक्ष प्रमाणस्य तावत स्वरूपं निगध्यते अथ प्रत्यक्ष प्रमाणं प्रत्यक्ष सामान्यस्य कारणं प्रत्यक्ष प्रमाणं कत्यते अपरम अपी लक्षणम अस्ती प्रत्यक्ष प्रमानस्य तच ज्ञाना कारकम ज्ञानम प्रत्यक्षम इती प्रत्यक्षम ज्ञानम इंद्रियानाम पदार्थेन सह संबंधेन सती उत्पद्यते अतह इंद्रियानी एव प्रत्यक्षम प्रमानम कच्यते तेभ्य इंद्रिय भ्य उत्पन्नम यद ज्ञानम तद प्रत्यक्ष प्रमा इती कच्छते तद प्रत्यक्षम प्रमात्मकं ज्ञानम द्वीप्रकारकं भवती सविकल्पकं निर्विकल्पकं च निर्विकल्पकम ज्यानम तदेव भवती यद विशेशेन रहितम भवती नाम जात्याद्य योजना रहितम ज्यानम एव निर्विकल्पकम ज्यानम उच्चते यथा इदम किंचित वस्तु अस्ति यद किंचित इदमिती सविकल्पकम ज्यानम तद कर्थेते यत्र विशेश स्यभानम भवती नाम जात्यादे योजनात्मकम ज्यानम सविकल्पकम उच्यते यता अयम देवदत्तह, अयम श्यामह, अयम डिथ्थह, अयम क्रश्नह इत्यादि इंद्रियार्थ सन्निकर्षः एव ज्यानम भवती प्रत्यक्षम अतह सन्निकर्षः कह इदम प्रश्नम अपी जायते सन्निकर्षः तातपर्य अस्ति संबंध हा स प्रत्यक्ष ज्यानस्य हेतु सच शडविधा भवती संयोगह संयुक्त संवाय संवेद संवाय संवाय संवेद संवाय विशेशन विशेश्य भाव अत संयोगह संयोगह कीद्रशह संबंध हा चक्षुषा घटस्य प्रत्यक्ष जनने संयोगह सन्निकर्षः भवती यथा घटस्य दर्शनम संयुक्त संवाय चक्षुषा घट रूपस्य प्रत्यक्ष जनने संयुक्त संवाय संनिकर्षः अत संवाय हा श्रोतेन शब्द साक्षात कारे समवाय ह सन्निकर्षो भवती यतो ही कर्ण विवर वर्ती आकाश ह एव श्रोत्रेंद्रियो भवती शब्दाह आकाशस्य गुणाह गुण गुणी नोर मध्य समवाय समबंधो भवती तसमात शब्दस्य प्रत्यक्षे सती शब्दाकाशयो समवाय समबंधो भवती समवेत समवाय की द्रशह समबंधा शब्दत्व जाते साक्षात कारे समवेत समवाय सन्निकर्षो भवती शब्दत्वं शब्दे सम्वाय संबंधेन तिष्ठती, शब्दस्य आकाशे सम्वाय संबंधेन वर्तती अता इव शब्दत्वस्य सम्वाय कारणं शब्दह, शब्दस्य च सम्वाय कारणं आकाश्य तस्मादत्र शब्दत्व प्रत्यक्षे सम्वेत सम्वाय सन्निकर्षो भवति अन्ते विशेशन विशेश्य भाव अयम कीद्रश सम्बंधास्ति अभावाय प्रत्यक्षे विशेशन विशेश्य भाव सन्निकर्षेन भवति घटा भाववत भूतलम इत्यत्र घटा भावः विशेशनम भूतलम च विशेश्यम अतह अत्र प्रत्यक्षे विशेशं विशेश्य भावः संबंधो भवति एवं कस्यचिदपी पदार्थस्य प्रत्यक्षम ज्यानम एतेशाम शडविधानाम सन्निकर्षानाम अन्यतमेन सन्निकर्षेण भवति एतत उपरांतम अनुमान प्रमाणम किम अनुमानम द्वितियस्य अनुमान प्रमाणस्य लक्षणमस्ती अनुमिती कारणम का नाम अनुमिती इती प्रश्ने तु परामर्ष जन्यम ज्यानम अनुमिती को नाम परामर्ष अह इती प्रश्ने समुधिते परामर्षस्य लक्षनम व्याप्ती विशिष्ट पक्षधर्मता ज्यानम परामर्षः असमिन लक्षणे पदद्वयम व्याप्ती ही पक्षधर्मता तत्र कानाम व्याप्ती इती प्रशने समायाते सहचर्य नियमो व्याप्ती सहचरती इती सहचरह सहचरस्य भाव सहचर्यम सहचर शब्दात नत प्रत्ययम संयोज ते सहचर्य शब्दो निश्पन्नो भवती यथा अग्निनाह व्याप्त धुमवान अयम पर्वतह अस्तु एवं विधं ज्यानम एव परामर्ष वन्निमान पर्वतह एवं विधं ज्यानम एव परामर्ष तस्मात परामर्षात उत्पन्नम पर्वतो वन्निमान अर्थात अग्निना संयुक्त अर्था पर्वतह एवं व ज्ञानम अनुमिति यत्र यत्र धूमा तत्र तत्र वन्नी एवं सहाचर्य नियमों व्याप्ति ही व्याप्यत्वं अर्थाद धूमादी नाम परवतादव विद्यमानत्वं पक्ष धर्मता विद्यति अत अनुमान प्रमानत से भेदाहा अनुमानम द्विधम स्वार्थम परार्थम च तत्र स्वार्थम स्वानुमेती हेतु हु तथाही भूयो भूयो दर्शनीन यत्र यत्र धूमस तत्र तत्र अग्नी इती महानस आदवु व्याप्तिं ग्रहित्वा, पर्वत समीपं गतः, तद गते चाग्नु संधिहान, पर्वते धूमं पश्यन, व्याप्तिं स्मरति, यत्र यत्र धूमा, तत्र तत्र वन्नी इति वन्ही व्याप्य धूमवानयं पर्वतः इति ज्ञाणम उत्पद्यते अयम एवलिंग परामर्षः तस्मात पर्वतो वन्ही मान इति ज्ञाणम उत्पद्यते तद एतत स्वार्थानुमानम अत परार्थानुमानम यत्तु स्वयं धूमाद अग्निम अनुमानाय परम प्रती बोधहितुं पंचावयवयं प्रयुज्यते तत परार्थानुमानम यत्ता पर्वतो वन्निमान प्रतिज्या धूमत्वात हेतु योयो धूमवान सस वन्निमान यत्ता महानस उदारणमिदं तथा चयम उप्नयनम तस्मात तथा इति निगमनम अनेन प्रतिपादितात लिंगात परो अपियगनिम प्रतिपद्यते अध हेत्वा भासाह यद असद हेत्व अस्ति पंचाव्यवेन वियुक्ता अस्ति सद हेत्व नास्ति तद हेत्वा भासाह संति सद्व्यभिचार विरुद्ध असत्प्रतिपक्ष असिद्ध बादिताह पंच हेत्वा भासाह अर्थात हेत्वा भासाह पंच दाह भवन्ति सत्व्यभिचार विरुद्ध सत्प्रतिपक्ष असिद्ध बादिताह नामधेया हेत्व अनुमिती ज्यानस्य मुख्या आधारह वर्तते यदी सद्ध हेत्व स्यात तरही अनुमिती भविश्यती असद्ध हेत्वा अर्थात अशुद्ध हेत्वना अनुमिती ज्यानम इती कत्य दे हेत्वा भासस्य अर्थः हेतु हु नशन अपि हेतु वत प्रती तिर्यस्यस हेत्वा भासह सर्व प्रिथम सव्यभीचार सव्यभीचार हेत्वा भासस्य त्रिधा सव्यभीचार अनेकांतिक अनुपसंगारी सच त्रिधा साधारण असाधारण अनुप्संगारी तत्र साध्य भाव वत बृत्ति साधारण अनेकांति कहा यथा पर्वतो वन्हिमान प्रमेयत्वाद इती अत्र प्रमेयत्वस्य वन्हाव वत इती रदे विद्यमानत्वात सर्व सपक्ष विपक्ष व्यावृत्त हा पक्ष मात्र व्रत्तिर असाधारण यथा शब्दो नित्य शब्दत्वात इती शब्दत्वम ही सर्वेभ्य नित्यभ्य अनित्यभ्यस्च व्यावृत्तम शब्द मात्र व्रत्ति अत अनुप्संगारी अनुवय व्यतिरेक द्रश्टांत रहितो अनुपसंगारी यथा सर्वम अनित्यम प्रमेयत्वात अत्र सर्वस्यापी प्रमेयत्वात द्रश्टांतो नास्ति विरुद्धह साध्याभाव व्याप्तो हेतो विरुद्धह यथा शब्दो नित्य कृतकत्वा इती अत्र कृतकत्वं ही नित्य नित्यत्वा भावेन अनित्यत्वेन व्याप्तम सत्प्रतिपक्षत यस्य साध्य भाव साधकं हेत्वंतरं विद्यते स सत्प्रतिपक्षह यथा शब्दो नित्यह श्रावनत्वात शब्दवत शब्दो नित्यह कार्यत्वात गडवत असिद्ध असिद्धस त्रिविधा आश्रयासिद्ध स्वरूपासिद्ध व्याप्त्यासिद्धस चैती बाधितह यस्य साध्यभावः प्रमानांतरेन निश्चितह स बाधितह यथा वन्हिर अनुष्णो द्रव्यत्वाद इती अत्र अनुष्णत्वं साध्यं तदा भाव उष्णत्वं स्पर्शेन प्रत्यक्षेन ग्रह्यते अत शाब्द प्रमाणम यथार्थ वक्तारह मनुष्याह आप्ताह कत्यंते आप्त जनस्य वाक्यम शब्द प्रमाणम विद्यते पदानाम समूहं वाक्यम यथा गामानय पदानाम समूहं वाक्यम तदैव कते अंती यदा ते शब्दाह परस्परम अनवय युक्ताह जिग्यासारू पार्थस्य प्रकटई तारह तथा बुद्धव एकार्थस्य बोधकाह अथ सुखम सुखम किम सर्वेशाम अनुकूल वेदनीयम सुखम संसारे सर्वे सुखम अभिलशती सर्वम यदी अनुकूलं भविशती तरही सुखस्य अनुभवः भविशती दुखम किम प्रतिकूल वेदिनीयम दुखम अर्थाथ यदी सर्वम प्रतिकूलं भविशती तरही वेदनायाह अनुभवः भविशती इच्छा द्वेश प्रयतनाह इच्छा का इच्छा कामह क्रोधो द्वेशाह कृति प्रयतनाह धर्मा धर्मव वेद विहित कर्म जन्यों धर्मः और थात वेदेशु यद किंच दपी उक्तम तद धर्मा निशिद्ध कर्म जन्य तद अधर्मा यो वेदेशु निशिद्धाह तद अधर्मा कत्यते अत्मा बुद्ध्यादयो अश्टव आत्म मात्र विशेश गुणाहा बुद्धिच्छा प्रेत्नाहा नित्याहा अनित्याश्चा नित्याईश्वरस्य अनित्याहा जीवस्य संस्कारह कसंस्कारह संसकारस त्रिविधह वेगो भावना स्थिति स्थापकस्च चैती वेगह प्रतिव्यादी चतुष्टय मनो विश्टिह अनुभवजन्या स्मृति हेतुर भावना आत्म मात्र विश्टि अन्य था कृतस्य उनस्तद अवस्थापकह स्थिते स्थापकह कटादी पृत्वी वृत्थी एवं इत्थम उपसंग्रित रूपें इदम कथे तुम शक्यते यत भारतिय दर्शनम अतीव सुक्ष्मम वर्तते महा महो पाध्याय अनम भट्ट प्रणीतह तर्क संग्रह वैशेशिक दर्शनस्य महत्व पुर्ण ग्रंथो अस्ति असमिन ग्रंथे न्याय वैशेशिकयो मूल भूताह सिध्धानताह यता अलपई शब्देरेव वर्णिताह संती तद अन्यस्य वशे नास्ति तेन तर्क संग्रह एवं विशयह संक्षिप्ताह कृताह यत तत्र सांप्रदाई काह मान्यता अपी कुत्रापी नोप्रताह तथा कुत्रापी क्लिष्टतापी नद्रश्यते अत्यंत सरल विधिना संक्षेपेण सिध्धानताह विवेचिताह अतह संक्षेपस्य द्रष्ट्यापी तर्क संग्रहस्य दर्शन साहित्य महत्वं विद्यते अनेन सहेव संपन्नम आपनोती अस्माकम अयं भागह नवीनं घटकह भागंच आदाय वयं पुनर क्यादा क्यां विख्य। क्यादाब सक्षेपस्य व्य। झाल झाल